सब बढ़िया?
मौज में मौज में यार तेरा मौज में।
तो करें वीडियो को स्टार्ट, चलो करते हैं। सो हेलो saltanat, मेरा नाम है केशव। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को 5 फोन बताने वाला हूं एंड ये पांचों फोन आपको अंडर 30,000 मिल जाएंगे। एंड इन फोन के साथ एक अच्छी चीज क्या है ना कि मतलब ये फोन ऐसे वैसे फोन नहीं है कि जिनके अंदर आपको डिस्प्ले अच्छी मिलती है तो बैटरी बेकार मिल जाएगी, बैटरी अच्छी मिलती है तो प्रोसेसर बेकार मिल जाएगा, प्रोसेसर अच्छा मिलता है कैमरा बेकार मिल जाएगा। ऐसा सीन नहीं रहने वाला। यहाँ पर जितने ही मैंने फोन ऐड करे हैं सारे ऑलराउंडर पैकेज फोन आपको मिल जाते हैं। एंड यहाँ पर मैंने ना हर बंदे के हिसाब से फोन ऐड करा है। मान लो किसी को ना 4G phone चाहिए बट कोई सोचता है नहीं यार 5G लेते तो 5G phone भी मैंने ऐड करा है। वही कोई सोचता है कि यार मेरे को नॉन चाइनीज फोन चाहिए एंड वही कोई सोचता है कि मेरे को चाइनीज फोन चाहिए। तो मतलब मैंने सभी लोगों को बारे में सोच के, मैं सभी लोगों का सोचा है, सभी लोगों के बारे में सोचा है, फिर मैंने लिस्ट तैयार करी है। सो saltanat, I hope आपको आज के वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को अपने फ्रेंड का शेयर भी कर लेना एंड हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर लेना। करते हैं वीडियो को जल्दी से स्टार्ट। तो सबसे पहले चल लेते हैं अपने लिस्ट के फिफ्थ फोन पर। हमारी लिस्ट का फिफ्थ फोन आता है सैमसंग गैलेक्सी A71। शुरुआत कर लेते हैं डिस्प्ले एंड डिजाइन से। तो इधर आपको 6.7 इंचेस का फुल HD plus का सुपर एमोलेड पैनल मिल जाएगा। यहाँ पर आपको बैक जो मिलेगी प्लास्टिक की मिलेगी। बैक साइड के अंदर आपको 4 कैमरे मिल जाएंगे। बात की जाए कैमरे की तो जैसा आपको पता है बैक साइड के अंदर आपको 4 कैमरे मिलते हैं, 64 megapixel plus 12 megapixel ultra wide plus 5 megapixel macro shot plus 5 megapixel depth sensing के लिए। बात की जाए रिकॉर्डिंग की तो यहाँ पर आप 4K recording कर सकते हो 30 FPS पे। बात की जाए सेल्फी की तो इधर आपको 32 मेगापिक्सल की सेल्फी भी मिल जाती है। तो वही चल लेते हैं फोन के प्रोसेसर डिपार्टमेंट में। एंड इस फोन का प्रोसेसर जो है ना अच्छा है, मैं मना नहीं कर रहा कि भाई अच्छा प्रोसेसर नहीं है, बट लेकिन जिस प्राइस पर ये जो प्रोसेसर दे रहे हैं ना वो थोड़ी सी दिक्कत कर रहा है। तो प्रोसेसर इसमें अच्छा है बट लेकिन जिस प्राइस पे दिया जाता है ना सारा मैटर वही होता है कि किस प्राइस पे कौन सा प्रोसेसर दिया है। तो थोड़ा सा यहाँ पर मतलब प्रोसेसर में कंजूसी की गई है। तो इधर आपको स्नैपड्रैगन का 730 का प्रोसेसर मिल जाएगा, जो आपको 8 nm का प्रोसेसर मिलता है, ऑक्टा कोर का प्रोसेसर मिलता है, एड्रीनो का 618 का आपको GPU भी मिल जाएगा। तो वही चल लेते हैं बैटरी डिपार्टमेंट में। तो इधर आपको 4500 mAh की बैटरी मिल जाएगी, टाइप सी का पोर्ट मिल जाएगा एंड 25 वोट की यहाँ पर आपको फास्ट चार्जिंग भी मिल जाती है। तो वही बात कर लेते हैं फोन के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की। तो इधर आपको 3.5 mm का जैक मिल जाता है, सारे सेंसर मिल जाते हैं, नॉक सिक्योरिटी मिल जाती है, OLT Z का सपोर्ट मिल जाता है। यहाँ पर आपको डेडिकेटेड स्लॉट मिल जाता है, EIS मिल जाता है, गोरिल्ला ग्लास 3 के प्रोटेक्शन डिस्प्ले पर मिल जाती है, एंड्रॉइड 10 मिल जाता है। यहाँ पर आपको One UI 2.0 मिल जाता है, फिंगरप्रिंट फेस के दोनों के ऑप्शन मिल जाते हैं एंड यहाँ पर जो आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है आपको इन डिस्प्ले मिलता है। तो वही बात की जाए वेरिएंट एंड प्राइस की तो इधर आपको 8 GB RAM 128 GB की रोम मिल जाएगी 31,000 के प्राइस पर।
नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।
पर तूने तो बोला था कि वीडियो में 30,000 के फ़ोन है। भैया सुनो हमारी बात, हम कह रहे हैं कि मतलब अगर आप इस फ़ोन को सेल के अंदर लोगे ना तो आपको ये और ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी होगा, क्योंकि अभी इस फ़ोन का प्राइस 31,000 है, बट लेकिन जैसे आप इसको सेल के अंदर लोगे तो आपको ये 30,000 से भी कम का पड़ेगा। कार्ड वगैरह लगा लेना एंड सेल में वैसे आपको डिस्काउंट मिल जाता है, तो इन सब चीज़ों काट पीट के देखा जाए तो आपको ये 30,000 से भी कम का पड़ेगा ये फ़ोन। बाकी ये फ़ोन ना एक सिक्योरिटी के हिसाब से काफ़ी तगड़ा फ़ोन है। अगर आपको प्राइवेसी से ज़्यादा ख्याल है, मतलब प्यारी आपको प्राइवेसी ज़्यादा, तब आप इस फ़ोन की तरफ जा सकते हो। भाई बहुत तगड़ा फोन है प्राइवेसी से रिलेटेड, क्योंकि यहाँ पर आपको नॉक सिक्योरिटी मिल जाती है एंड यहाँ पर आपको ओल्ट जी का भी फीचर मिल जाता है, तो ये काफ़ी तगड़ी चीज़ है। मतलब इन सबको अगर देखा जाए ना तो अपने प्राइस को जस्टिफाई करता है। सैमसंग जैसी ब्रांड मिल जाती है, नॉन चाइनीज फोन मिल जाते हैं, तो और क्या ही चाहिए इस फोन के साथ। अभी चल लेते हैं अपने लिस्ट के फोर्थ फोन पर। तो हमारी लिस्ट का फोर्थ फोन आता है OnePlus Nord। शुरुआत कर लेते हैं डिस्प्ले एंड डिजाइन से। तो इधर आपको 6.4 इंचेस का फुल HD plus का फ्लूइड AMOLED panel मिल जाएगा। यहाँ पर आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा, पंच होल नोच मिल जाएगी। बैक साइड के अंदर आपको 4 कैमरे मिल जाएंगे। बैक आपको जो मिलेगी ग्लास की बैक मिलेगी। तो वही चलते हैं कैमरा डिपार्टमेंट में। तो जैसा आपको बता दिया बैक साइड के अंदर आपको 4 कैमरे मिलते हैं, 48 megapixel plus 8 megapixel ultra wide plus 5 megapixel depth sensing के लिए प्लस 2 मेगापिक्सल यहाँ पर आपको मैक्रो शॉट भी मिल जाता है। बात की जाए यहाँ पर रिकॉर्डिंग की तो यहाँ पर आप 4K recording कर सकते हो 30 FPS पे। बात की जाए सेल्फी की तो इधर आपको 32 प्लस 8 मेगापिक्सल की सेल्फी मिल जाती है। 8 मेगापिक्सल का सेंसर आपको अल्ट्रा वाइड का मिल जाता है। एंड इसकी सेल्फी के साथ एक चीज तगड़ी क्या है ना कि यहाँ पर आप 4K recording कर सकते हो 60 FPS पे। वहीं आपको बैक के अंदर जो मिलती है रिकॉर्डिंग का ऑप्शन वो आपको 4K 30 FPS पे मिलता है। तो पता नहीं कुछ आगे पीछे ऐसा नहीं कर दिया, आपको नहीं लग रहा कुछ ऐसा? तो वहीं चल लेते हैं फोन के प्रोसेसर डिपार्टमेंट में। तो इधर आपको काफी न्यू लेटेस्ट प्रोसेसर मिल जाता है। इधर आपको स्नैपड्रैगन का 765G का प्रोसेसर मिलता है, जो आपको एक 5G processor मिलता है। या आपको 7nm का प्रोसेसर मिलता है, एड्रीनो का 620 का आपको GPU भी मिल जाता है। तो वही बात कर लेते हैं बैटरी की। तो इधर आपको 4115 mAh की बैटरी मिल जाएगी, 30 वोट की फास्ट चार्जिंग मिल जाएगी, टाइप सी का पोर्ट मिल जाएगा। तो वही बात करते हैं फोन के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की। तो इधर आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा, फेस अनलॉक का ऑप्शन मिल जाएगा, OIS मिल जाएगा। यहाँ पर आपको 3.5 mm का जैक नहीं मिलता, यहाँ पर आपको कार्ड के लिए भी कोई स्लॉट नहीं मिलता। HDR10+ कोई डिस्प्ले सपोर्ट करती है, गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन आपको फ्रंट बैक मिल जाती है, एंड्रॉइड 10 मिल जाता है, यहाँ पर आपको ऑक्सीजन UI भी मिल जाता है। तो वही बात कर लेते हैं वेरिएंट एंड प्राइस की। तो इसका जो बेस वेरिएंट है 6 GB की रैम 64 GB की रोम वाला, उसको अभी थोड़ा भूल जाओ, अभी अगस्त चल रहा है एंड सितंबर के लास्ट तक या सितंबर के मिड तक इसका ये वाला वेरिएंट लॉन्च होगा, जो आपको अंडर 25,000 मिलेगा। तो उसको भी थोड़ा भूल जाओ, अभी 30,000 वाले की ही बात करते हैं। तो यहाँ पर आपको एक दूसरा वेरिएंट मिलता है 12 GB की रैम 256 GB की रोम का, जो इसका टॉप वाला वेरिएंट है, जिसका प्राइस आपको मिल जाता है 30,000 का। तो अगर आपका 30,000 का बजट है एंड आपको एक स्मूथ UI चाहिए, बिल्कुल ऐसे तगड़ा UI, मतलब फीचर्स भी मिल जाए एंड फालतू कोई कचरा भी ना मिले एंड एक आपको 5G phone भी मिल जाए एंड तगड़े कैमरा भी मिल जाए, तब आप इस फोन की तरफ जा सकते हो। एंड OnePlus जैसी ब्रांड मिल जाए जो अपडेट के मामले में कोई कंजूसी नहीं करती है, तो आप लोग जा सकते हो OnePlus के इस फोन की तरफ। काफी तगड़ा फोन है एंड 5G phone भी है।
वही चल लेते अपने लिस्ट के थर्ड फोन पर। हमारी लिस्ट का थर्ड फोन आता है Redmi K20 Pro। शुरुआत की जाए डिस्प्ले एंड डिजाइन से, तो इधर आपको 6.3 इंचेस का फुल HD plus का सुपर AMOLED panel मिल जाएगा। यहाँ पर आपको पॉपअप सेल्फी मिलती है। बैक साइड के अंदर आपको 3 कैमरे मिल जाते हैं एंड जो आपको बैक मिलती है ग्लास की बैक मिलती है एंड इसकी डिस्प्ले HDR10 को सपोर्ट करती है। तो वहीं चल लेते हैं कैमरा डिपार्टमेंट में। तो जैसा आपको बता दिया बैक साइड के अंदर आपको 3 कैमरे मिलते हैं, 48 megapixel plus 8 megapixel telephoto lens plus 13 megapixel ultra wide. बात की जाए सेल्फी की तो इधर आपको 20 मेगापिक्सल की सेल्फी भी मिल जाती है। तो वही चलते हैं प्रोसेसर डिपार्टमेंट में। इधर आपको काफी बाहुबली ताकतवर प्रोसेसर मिल जाता है। इधर आपको स्नैपड्रैगन का 855 का प्रोसेसर मिल जाता है, जो आपको 7 nm का प्रोसेसर मिलता है। एड्रीनो का 640 का आपको GPU भी मिल जाता है। तो वही चलते हैं बैटरी डिपार्टमेंट में। इधर आपको 4000 mAh की बैटरी मिल जाएगी। 27 वाट की ये फोन फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है एंड यहाँ पर आपको टाइप सी का पोर्ट भी मिल जाएगा। तो वही बात करते हैं फोन के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स के। तो इधर आपको 3.5 mm का जैक मिल जाएगा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सारे सेंसर मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको कार्ड स्लॉट नहीं मिलता। UFS 2.1 आपको स्टोरेज टाइप मिल जाता है। गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन फ्रंट बैक दोनों मिल जाती है। एंड्रॉइड आपको 9 मिल जाता है जिसको आप अपडेट कर सकते हो एंड्रॉइड 10 पे। यहाँ पर आपको MIUI 11 मिल जाता है, EIS मिल जाता है एंड यहाँ पर आपको कूलिंग सिस्टम भी मिल जाता है। यानी कि आप अपने फोन में अगर ज़्यादा देर तक गेम वगैरह खेल रहे हो तब भी आपका फ़ोन शांत रहेगा, मतलब कि ठंडा रहेगा। तो वही बात कर लेते हैं वेरिएंट एंड प्राइस की। तो इधर आपको 8 GB RAM 256 GB की रोम मिल जाएगी 30,000 के प्राइस पर। तो अगर आपको कोई एक फीचर रिच UI वाला फ़ोन चाहिए जहाँ पर आपको टेलीफोटो सेंसर भी मिल जाए एंड ये फ़ोन के साथ ना एक अच्छी चीज़ है कि एक ऑप्टिमाइज फ़ोन है, मतलब काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज फ़ोन है एंड आपको एक AMOLED panel भी चाहिए तब आप इस फ़ोन की तरफ जा सकते हो। गेमिंग वगैरह भी आपको चाहिए एंड आपको एक तगड़ी डिस्प्ले चाहिए जहाँ पर आपको एंटरटेनमेंट मतलब ज़्यादा करते हो आप, मतलब वीडियोज़ वगैरह ज़्यादा देखते हो, आपको कोई भी डिस्प्ले पे ऐसे दिक्कत नहीं चाहिए। AMOLED panel तो मिल ही जाता है, तो दिक्कत वगैरह ना आए आपको, बीच में अड़चन वगैरह ना आए, तो आप इस फोन की तरफ जा सकते हो। भाई काफ़ी तगड़ा फोन है, मतलब मजा आने वाला है अगर आप एंटरटेनमेंट को ज़्यादा प्रायोरिटी देते हो। एंड इसकी बैटरी भी काफ़ी सही चल जाती है एंड कैमरे भी इसके अच्छा है, ये नहीं है कि फ़ोन पुराना हो गया थोड़ा तो कैमरे वगैरह बेकार है। इधर आपको अपडेट भी मिलेंगे एंड कैमरे भी काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं इस फ़ोन के।
रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो, तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया।
तो वहीं चल लेते हैं अपने लिस्ट के सेकंड फ़ोन पर। तो हमारी लिस्ट का सेकंड फ़ोन आता है Realme X3 Super Zoom।
चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग की वजह से।
तो सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं डिस्प्ले एंड डिजाइन से। तो इधर आपको 6.6 इंचेस का फुल HD plus का IPS panel मिल जाएगा। यहाँ पर आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा। यहाँ पर आपको डुअल पंच होल मिल जाएगी। बैक आपको जो मिलेगी ग्लास की बैक मिलेगी एंड बैक साइड के अंदर आपको 4 कैमरे मिल जाएंगे।
तो चलते हैं कैमरा डिपार्टमेंट में। जैसे आपको बता दिया बैक साइड के अंदर आपको 4 कैमरे मिलते हैं, 64 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल। यहाँ पर आपको पेरिस्कोप टेलीफोटो लेंस मिल जाता है, जहाँ पर आप 5x optical zoom कर सकते हो एंड यहाँ पर आपको OIS का भी सपोर्ट मिल जाता है। यहाँ पर जो आपको थर्ड सेंसर मिलता है वो आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड का मिल जाता है एंड यहाँ पर आपको 2 मेगापिक्सल का मैक्रो शॉट भी मिल जाता है। वही बात करते हैं सेल्फी की, तो आपको 32 प्लस 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड की सेल्फी मिल जाती है। तो वही चल लेते हैं प्रोसेसर डिपार्टमेंट में। तो इधर आपको स्नैपड्रैगन का 855 प्लस का प्रोसेसर मिल जाता है, जो आपको 7 nm का प्रोसेसर मिलता है। एड्रीनो का 640 का आपको GPU भी मिल जाता है। तो वही चल लेते हैं बैटरी डिपार्टमेंट में। तो इधर आपको 4200 mAh की बैटरी मिल जाएगी, 30 वोट की फोन फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है एंड यहाँ पर आपको टाइप सी का पोर्ट भी मिल जाएगा। तो गेमिंग वगैरह बीस्ट फोन अगर आप देख रहे हो ना तो आप इसकी तरफ जा सकते हो। कैमरा बीस्ट देख रहे हो तब भी आप इसकी तरफ जा सकते हो, क्योंकि इधर आपको रिफ्रेश रेट अच्छा मिल जाता है। गेमिंग के टाइम पर ना रिफ्रेश रेट ज़्यादा मैटर करता है एक AMOLED के नॉर्मल पैनल से, क्योंकि मतलब रिफ्रेश रेट अच्छा होगा ना तो आपको काफ़ी तगड़ा एक्सपीरियंस मिलने वाला है। एंड प्रोसेसर तो आपको पता ही भाई 855 प्लस नाम ही काफ़ी है मतलब प्रोसेसर का।
सही पकड़े हैं।
तो वही बात कर लेते हैं फोन के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की। तो इधर आपको 3.5 mm का जैक नहीं मिलता, यहाँ पर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, सारी सेंसर मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको कार्ड के लिए भी कोई स्लॉट नहीं मिलता। गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन आपको डिस्प्ले पर मिल जाती है, एंड्रॉइड 10 मिल जाता है। यहाँ पर आपको रियलमी का UI मिल जाता है, लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी भी मिल जाती है। तो वही बात करते हैं वेरिएंट एंड प्राइस की। तो इधर आपको 8 GB की रैम 128 GB की रोम मिल जाएगी 28,000 के प्राइस पर। तो अगर आप कोई गेमिंग के लिए फ़ोन देख रहे हो तब आप इसकी तरफ जा सकते हो। बाकी मेरे को ना इस फोन के साथ एक बहुत बड़ी कमी लगी है, वो इसके अंदर यहाँ पर आपको 3.5 mm का जैक नहीं दिया और ये बहुत तेज लेकर गया बुलेट। कमी मेरे को तो क्या लगे कि इधर आपको 3.5 mm का जैक नहीं मिलता, तो गेमिंग के हिसाब से ना ये चीज़ मतलब बहुत बेकार लगती है। देखो मैं आपको चिढ़ा देता हूँ, अगर आपके फ़ोन में नहीं है 3.5 mm का जैक, इधर दिख रहा है ये 3.5 mm का जैक कहते हैं इसे हमारे फ़ोन में है।
कुछ भी।
तो मैं ये कहना चाहता हूँ मतलब गेमिंग के हिसाब से थोड़ी बेकार चीज़ हो जाती है, क्योंकि आपको लेटेंसी मिलती है। अगर आप ब्लूटूथ वाले हेडफोन ईयरफोन वाला कुछ भी यूज़ कर रहे हो तो आपको पता ही है कि भाई थोड़ा सा आपको मतलब टाइम लगता है, जो मतलब आप मूवमेंट कर देते हो एंड जो आपके सामने आउटपुट आता है, कानों में आउटपुट आता है, तो आपको थोड़ी देर में पता चलता है। तो ये थोड़ी सी दिक्कत है। बाकी फ़ोन अच्छा है यार, मतलब ठीक फ़ोन है, काफ़ी सही है, मतलब गेमिंग वगैरह के हिसाब से बहुत तगड़ा फ़ोन है, बट कमी यही है। तो अगर आपको एक कमी लग रही है तो आगे चलते हैं एंड इस कमी को हम दूर कर देंगे।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
वैसे अगर आप लोगों की वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को शेयर कर दो एंड मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ कि अभी आपको चारों में से कौन सा फ़ोन बढ़िया लगा है, या फिर आप फर्स्ट फ़ोन सुन लो फिर उसके बाद बताओ कि आपको पांचों में से सबसे तगड़ा फ़ोन कौन सा लगा है। तो अभी चल लेते हैं अपने लिस्ट के फर्स्ट फ़ोन पर।
हमारी लिस्ट का फर्स्ट फोन आता है Realme X2 Pro। शुरुआत कर लेते हैं डिस्प्ले एंड डिजाइन से। तो इधर आपको 6.5 इंचेस का फुल HD plus का सुपर AMOLED panel मिल जाएगा। यहाँ पर आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा। HDR10+ को डिस्प्ले सपोर्ट करती है। यहाँ पर आपको वाटर ड्रॉप नोच मिल जाएगी। बैक में आपको 4 कैमरे मिल जाएंगे एंड जो आपको बैक मिलती है ग्लास की बैक मिलती है। तो वही चलते कैमरा डिपार्टमेंट में। तो इधर आपको बैक साइड के अंदर 4 कैमरे मिल जाते हैं, 64 megapixel plus 13 megapixel telephoto lens plus 8 megapixel ultra wide plus 2 megapixel depth sensing के लिए। बात की जाए सेल्फी की तो इधर आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिल जाती है। थोड़ी सी मतलब कंजूसी करी गई है इसकी सेल्फी के अंदर, ये बोलना चाहता हूँ मैं। वही चल लेते हैं प्रोसेसर डिपार्टमेंट में। तो इधर आपको स्नैपड्रैगन का 855 प्लस का प्रोसेसर मिल जाएगा, जो आपको 7 nm का प्रोसेसर मिलता है। एड्रीनो का 640 का आपको GPU भी मिल जाता है। तो वही चल रहा है बैटरी डिपार्टमेंट में। इधर आपको 4000 mAh की बैटरी मिल जाएगी। 50 वोट की फोन फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, टाइप सी का पोर्ट मिल जाता है। तो बात करते हैं फोन के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की। तो इधर आपको सबसे तगड़ी प्यारी चीज मिल जाती है, 3.5 mm का जैक मिल जाता है।
मजा आया।
इधर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, सारे सेंसर मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको कार्ड स्लॉट नहीं मिलता। UFS 2.1 का आपको स्टोरेज टाइप मिल जाता है। गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन फ्रंट बैक दोनों मिल जाते हैं। एंड्रॉइड 10 मिल जाता है, रियलमी का खुद का UI मिल जाता है। यहाँ पर आपको EIS का सपोर्ट मिल जाता है एंड यहाँ पर आपको वेपर कूलिंग सिस्टम भी मिल जाता है। यानी कि अगर आपका फोन गर्म हो गया तो आप उसको ठंडा भी कर सकते हो, मतलब ठंडा हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे गेम वगैरह आप ज़्यादा देर तक खेल रहे हो, क्योंकि गेमिंग के हिसाब से काफ़ी तगड़ा फोन है। रिफ्रेश रेट आपको अच्छा मिल जाता है, AMOLED panel मिल जाता है, प्रोसेसर तो काफ़ी बीस्ट है ही, एंड ये भी है 3.5 mm का जैक। तो इन सब चीज़ों को अगर देखा जाए एंड आप कोई देख रहे हो 30,000 के आसपास आपको कोई तगड़ा gaming phone चाहिए तो आप इस फ़ोन की तरफ जा सकते हो। वही बात की जब वेरिएंट एंड प्राइस की, तो इधर आपको 6 GB RAM 64 GB की रोम मिल जाते हैं 30,000 के प्राइस पर। एंड जैसा वो बताया कि इस फोन के अंदर आपको ना कोई भी कार्ड के लिए स्लॉट नहीं मिलता, मतलब हाइब्रिड भी नहीं मिलता, यहाँ पर आपको स्लॉट ही नहीं मिलता कार्ड के लिए। तो ये दिक्कत है जिस वजह से अगर आप 64 GB का स्टोरेज लेते हो ना 30,000 वाला जो इसका बेस वेरिएंट है, तो आपको दिक्कत होने वाली है, क्योंकि भाई स्टोरेज आपको थोड़ा सा कम लगेगा कि मतलब अब के टाइम में भी 64,000 मतलब 64 GB का जो स्टोरेज है ना, मतलब बहुत ही कम रहता है मतलब। और ऊपर से हाइब्रिड सिम स्लॉट भी नहीं, मतलब हाइब्रिड तो देना चाहिए था यार, क्योंकि जो 64 GB का आप जो स्टोरेज दे रहे हो ना आज के टाइम में कम रहता है। मतलब सच सच बताना, आप लोगों के लिए भी कम रहता है नहीं रहता, या मेरे लिए ही कम रहता है, मैं ही बोल रहा हूँ। तो बताओ मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर कि आपके लिए भी कम रहता है नहीं रहता है 64 GB का स्टोरेज। तो saltanat अब आप मुझे बताओ कमेंट सेक्शन के अंदर कि आपको इन पांचों फोन में सबसे तगड़ा फोन कौन सा लगा है, एंड अगर आपका बजट है 30,000 का तो आप इनमें से कौन सा फोन लेने वाले हो, मुझे आप कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हो कि आप लोग मतलब चाइनीज़ फ़ोन लोगे, नॉन चाइनीज़ लोगे, या आपकी प्रायोरिटी है 5G है या नहीं है। तो इन सब चीज़ों को आप बताओ कि आपको AMOLED panel भी चाहिए होता है या फिर आपको IPS panel चलेगा जिसके अंदर आपको तगड़ा रिफ्रेश रेट मिलता है। ये चीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हो कि मतलब आपकी क्या प्रायोरिटी होती है या आपको इन पांचों में से सबसे तगड़ा फ़ोन कौन सा लगा है। बाकी मिलते हैं कल की किसी बढ़िया बवाल भयंकर वीडियो के अंदर।
कुछ भी।
एंड हाँ, उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को अपने फ्रेंड का शेयर भी कर लो। अब मिलते हैं कल वाली बढ़िया वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।